आज की video में हम बात करेंगे PF Advance का Form किस तरीके से भरा जाता है। ठीक है दोस्तों, PF Advance का मतलब होता है कि आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं और बिना रिजाइन दिए आप पीएफ का पैसा निकालना चाहते हैं। ठीक है, तो उसके लिए आपको PF Advance का Form भरना पड़ता है, Form नंबर इकतीस भरना पड़ता है। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको आना होगा Form भरने के लिए पीएफ की वेबसाइट पर। आप सिंपली आ सकते हो इस वेबसाइट पर, पीएफ मेंबर होम पेज पर। इसका लिंक मैं आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। जैसे ही क्लिक करोगे डायरेक्ट इसी पेज पर पहुंच जाओगे। ठीक है, यहाँ पर आपको अपना यूएन नंबर और पासवर्ड डाल देना है। इसके बाद कैप्चा कोड, इसके बाद साइन इन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने वाला पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आपको आना है सिंपली ऑनलाइन सर्विस पे, यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद देखिए आपको दिख रहा होगा, एक सेकंड, यहाँ पर दिख रहा होगा क्लेम Form इकतीस। ठीक है, आपको इस पर क्लिक करना है, क्लेम Form इकतीस पर यहाँ पर क्लिक कर देना है सिंपली। चलिए क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज खुल जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अकाउंट नंबर डालना है। दोस्तों अकाउंट नंबर आपको वही डालना है जिसमें आपकी सैलरी आती है। ठीक है, अभी जिस अकाउंट में आपकी सैलरी आती है वही अकाउंट आपको यहाँ पे डालना होगा और उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करना है। चलिए काम कर लेते हैं। इसके बाद आपको सिंपली येस पे क्लिक करना है। ठीक है दोस्तों, अगर आप अकाउंट नंबर गलत डालोगे तो ये वाला पेज आपके सामने नहीं खुलेगा, तो आप समझ जाना कि आप अकाउंट नंबर गलत डाल रहे हो। ठीक है, तो आप सही अकाउंट नंबर डालें, उसके बाद येस पे क्लिक करना है सिंपली। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक चेक मार्क बन के आ गया है। ठीक है, तो चेक मार्क बन के आना चाहिए, ये देख लेना आप। इसके बाद आपको simply proceed for online claim इस पर क्लिक करना है। चलिए क्लिक कर लेते हैं।
इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा। यहाँ पर आपको कुछ डिटेल डालनी पड़ेगी, जैसे कि एक नंबर पे आपको डालना है रीज़न कि आप किस रीज़न की वजह से PF Advance निकाल रहे हो। ठीक है दोस्तों, आप जैसे ही क्लिक करोगे इस पर तो यहाँ पर बहुत सारे रीज़न आ जाएंगे। इन रीज़नों में से जो भी आपका कारण है जिस वजह से आप पीएफ का पैसा निकाल रहे हो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर देना। बहुत अर्जेंट है आपको पीएफ का पैसा निकालना, बहुत अर्जेंट काम है, आप बीमार हो गए हो, तो उस केस में आप इलनेस सेलेक्ट कर सकते हो। इलनेस का मतलब होता है बीमारी, मतलब आप बीमार हो या फिर आपके घर में कोई बीमार है और आपको पैसे की ज़रूरत है, तो आप इलनेस सेलेक्ट कर सकते हो और उस केस में आपको जल्दी पैसा मिल जाता है। ठीक है, तो ये आप देख लेना अपने हिसाब से। इसके बाद दोस्तों दो नंबर में आपको डालना है कि आप कितने पैसे निकालना चाहते हो। ठीक है, आप पीएफ की पासबुक पहले चेक कर लेना कि आपका पीएफ कितना कटा हुआ है। अपने पीएफ का आप सेवेंटी परसेंट तक पैसा निकाल सकते हो। ठीक है, थर्ड नंबर में आपको अपना एड्रेस डालना पड़ेगा। यहाँ पर दोस्तों आपको अपने आधार कार्ड का एड्रेस डालना है, जो आपके आधार कार्ड में लिखा हुआ है एड्रेस, वही एड्रेस आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा।
इसके अलावा चौथे नंबर पे आपको अपनी पासबुक या फिर कैंसिल चेक को अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। जो भी आप अपलोड करोगे, पासबुक का करोगे तो देख लेना पासबुक पे आपकी फ़ोटो लगी होनी चाहिए और उस फ़ोटो के ऊपर बैंक की मोहर भी होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपकी पासबुक पुरानी हो गई है या मोहर साफ़ नहीं दिख रही या फ़ोटो हट गया है तो आप बैंक जाइए, एक नई पासबुक बनवाइए या फिर पुरानी पासबुक पर ही फ़ोटो लगा के और उस पर मोहर लगवाइए और उसकी फ़ोटो खींच के या फिर उसको स्कैन करके यहाँ पर अपलोड करेंगे आप, ठीक है। अगर आपके पास पासबुक नहीं है तो आप कैंसिल चेक भी अपलोड कर सकते हो। कैंसिल चेक में आपका नाम होना चाहिए, ये चीज़ आप देख लेना, ठीक है दोस्तों। सब कुछ आप भर देना। उसके बाद आपको आना है नीचे, यहाँ पर यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और इसके बाद गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके आधार कार्ड में जो रजिस्टर्ड नंबर है उस पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी को आप यहाँ पर डाल दीजिए। इसके बाद वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि आपका जो फॉर्म था वो सक्सेसफुली भर चुका है। क्लिक here पे आप क्लिक करके जो पीडीएफ है, आपने जो एडवांस का फॉर्म भरा है उसको डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों ये था पूरा तरीका PF Advance का फॉर्म भरने का, जो लेटेस्ट तरीका है। इसके अलावा दोस्तों कुछ भी नहीं है। अगर आपको इसमें से कुछ भी दिक्कत आ रही है, कहीं पर भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप comment कर देना और इस video को लाइक करके ज़रूर जाना अगर आपको video पसंद आती है तो। Thank you very much.